इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं निप्पॉन इंडिया का nifty small cap 250 index fund का रिव्यू करने वाला हूं, जिसके अंदर मेरी पर्सनल एसआईपी चल रही है। प्लस इसको कंपेयर भी करेंगे क्योंकि निप्पॉन इंडिया का एक बहुत अच्छा एक्टिव म्यूचुअल फंड भी फंड है स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर। तो भाई एक्टिव की जगह इंडेक्स को ही क्यों चूज़ करना, प्लस मेरी एसआईपी की क्या परफॉर्मेंस वगैरह रही है, क्या इस फंड के अंदर क्या प्रो है, क्या कौन से कितने रिटर्न्स दे चुका है, तो ये सारी जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। यार स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा, I am not the SEBI registered person, तो ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। तो चलो पहले मैं आपको अपनी जो है रिटर्न्स की यहाँ पे परफॉर्मेंस दिखाना चाहूँगा। तो बहुत ज़्यादा लंबा टाइम नहीं हुआ है, मैंने रिसेंटली फरवरी 2024 से इसके अंदर पाँच हज़ार रुपये पर मंथ की एस I P start की है। तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो 8.46 का मेरे को एब्सोल्यूट रिटर्न यहाँ पे मिल चुका है। एक साल अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, इसलिए यहाँ पे आपको एक्सआईआर वगैरह नहीं दिखा रहा है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि भाई निप्पॉन इंडिया का स्मॉल कैप फंड भी तो एक बहुत अच्छा खासा फंड है जो कि एक्टिव म्यूचुअल फंड कैटेगरी में आता है, तो उसकी जगह इंडेक्स के अंदर क्यों निवेश करना। तो देखो इसका सिंपल सा यहाँ पे आंसर ये है कि यहाँ पे ज़रूरी ये नहीं है कि आज जो म्यूचुअल फंड एक्टिव जो म्यूचुअल फंड है वो अच्छा है, वो नेक्स्ट ईयर भी यहाँ पे आपको अच्छे रिटर्न्स निकाल के देगा। जैसे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो, अगर मैं nifty small cap 250 index के रिटर्न्स की बात करूं, पिछले एक साल के अंदर इक्यावन परसेंट का रिटर्न है, जबकि ये जो एक्टिव म्यूचुअल फंड है उसका केवल 48% है। पिछले दो साल में भी अगर आप देखोगे, यहाँ पे कंपैरिजन करोगे तो डेफिनेटली इसने यहाँ पे बीट कर रखा है, तीन साल में बीट कर रखा है। तो ज़रूरी नहीं है कि आज का जो म्यूचुअल फंड अच्छा है वो नेक्स्ट ईयर भी अपने इंडेक्स को बीट करेगा। तो आप हर साल यहाँ पे अगर रिव्यू नहीं करना चाहते, फंड को स्विच नहीं करना चाहते बार बार स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर, तो हमेशा एक एक्टिव फंड के साथ में आपको एक इंडेक्स फंड जरूर लेना चाहिए। अब देखिए अगर मैं इंडेक्स फंड की बात करूँ तो स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर हमारे इंडिया के अंदर तेरह स्कीम है जो यहाँ पे काम करती है, लेकिन सबसे ज़्यादा एयूएम साइज और सबसे पुराना अगर आप फंड देखते हैं तो केवल आपको तीन ही फंड देखने को मिलेंगे, जिसमें फर्स्ट नंबर पे आपको निप्पॉन इंडिया मिलेगा। सत्रह सौ करोड़ का एयूएम साइज है, यानी इतना पैसा लग चुका है। पिछले एक साल के अंदर इसने पचास परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है, तीन साल के अंदर ट्वेंटी फोर परसेंट का, और पिछले तीन साल के अंदर भी अगर आप एवरेज एनुअल रिटर्न्स भी देखेंगे तो थर्टी परसेंट का निकल के आता है। इसके अलावा भाई यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल है जो सबसे पुराना है, और इसके अलावा यहाँ पे आदित्य बिरला है। एक्सपेंस रेशियो वाइज भी अगर आप देखेंगे तो डिसेंट एक्सपेंस रेशियो आपको मिल जाएगा निप्पॉन इंडिया में केवल पॉइंट थर्टी फाइव परसेंट का। तो देखो इंडेक्स के अंदर यहाँ पे जो ट्रैकिंग एरर होता है, जो एक्सपेंस रेशियो होता है, उसी के बेस पे आप किसी भी फंड को जज कर सकते हो। तो डेफिनेटली निप्पॉन इंडिया उसके अंदर नंबर वन कैटेगरी के ऊपर आता है। अब बात करते हैं कि क्या ये फंड कभी नेगेटिव के अंदर गया है, यानी सिंपली जो इंडेक्स है क्या वो कभी नेगेटिव के अंदर गया है, तो डेफिनेटली भाई ये नेगेटिव के अंदर भी गया है। जैसे आप स्क्रीन के सामने यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर मैं सिंपली निप्पॉन इंडिया के nifty small cap 250 index fund की बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो 2022 के अंदर भाई ये नेगेटिव के अंदर गया था।
इसके अलावा अगर आप वर्स्ट क्वार्टर में भी देखोगे तो डेफिनेटली आपको नेगेटिव में रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि स्मॉल कैप, अ, जिस तेज़ी से ऊपर बढ़ते हैं उसी तेज़ी से यहाँ पे नीचे भी गिरते हैं जब मार्केट यहाँ पे डाउन जाता है। इसके अलावा भाई मैं nifty smallcap 250 index fund में कंपनीज वगैरह की अगर मैं बात करूँ तो देखो सिंपल सी बात है, जहाँ पे मिड कैप खत्म होता है 150 जहाँ पे खत्म होता है, तो 251 वाली जो कंपनीज होती है वहाँ से लेकर जो 500 वाली कंपनीज होती है एनएसई के अंदर, वो पूरा डेटा इसके अंदर इंक्लूड होता है। तो जैसे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो, अगर मैं वेटेज वाइज यहाँ पे बात करूँ तो क्रॉम्पटन हो गया, सीडीएसएल हो गया, ब्लू स्टार हो गया, ग्लैनमार्क हो गया, तो बहुत सारी कंपनी से पूरी की पूरी 250 कंपनी की यहाँ पे लिस्ट होती है। तो यहाँ पे फंड मैनेजर को कुछ नहीं करना होता है, जिस वेटेज के अंदर जो कंपनीज है उसी के अकॉर्डिंग इंडेक्स के अंदर पैसा निवेश होता है, और जिसी की वजह से जो एक्सपेंस रेशियो वगैरह भी है वो काफ़ी कम होता है as compare to active mutual fund. So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए, और आपके व्यू में क्या ज़्यादा यहाँ पे बेटर है, एक इंडेक्स फंड में निवेश करना या एक एक्टिव म्यूचुअल फंड के अंदर निवेश करना, प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा। Thank you guys, thank you very much.